नमस्कार दोस्तों मैं रूंजा आपका फिर एक बार इस वीडियो लेक्चर में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों पिछले वीडियो में हमने काफी सारी चीजों को समझाता आज हम लोग KCL KVL के कॉंसेट को यहाँ पे समझने वाले हैं आप लोग प्रॉपर तरीके से कॉपी में नोट करेंगे कॉंसेट को अच्छे से समझेंगे हैना अगर किसी भी प्रकार का आपको डाउट हो तो आप अपने कमेंट देंगे ठेक है नए तो चलिए हम लोग समझते हैं एक एक चीजों को ठीक है तो ध्यान देंगे आप सभी लोग चलिए तो बात करेंगे सबसे पहले किर्चॉफ लोग किसकी लोग बात करेंगे हम लोग किर्चॉफ लॉग तो एक साइंटिस थे किर्चॉफ एक साइंटिस थे किर्चॉफ जिन्हों ने दो नियम दिया एक नियम दिया करेंड का और एक नियम दिया बोल्टेज का है, ठीक है, किसका नियम दिया है, एक करेंट का नियम दिया, एक बोल्टेज का, जिसे हम नॉर्मली करेंट लॉ या बोल्टेज लॉ के नाम से भी जानते हैं, तो ये चूकि किर्चॉफ में दिये, इसलिए इसे किर्चॉफ करेंट लॉ और किर्चॉफ करते हमें सम्म्नूत जब भी बात करतें किर्चॉफ थी तो सबसे नहीं पहला नियम था इनको के C L इसका मतलब करे बूす किर नहीं करेंट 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 लो क्या है है नियन triangular यहां पर क्या था इस की हमें बات हमें बात तो हेलो एवरीवन आंगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ एक अनकैडमी आपके लिए बहुत ही खास ओफर लेका आया है जिसमें आप स्टूरेंट जितना भी इसको अगर चाहें तो एन्रोल जरूर करें क्योंकि इसमें आपको कई सारे सेट पेपर सॉल् करने से आपको यह benefit होगा कि आपको 10% तक कर डिस्काउंट मिल लाएगा किसी भी सब्सक्रेप्शन में और आप फ्री एन्रोल यहां पर इस पीवाई क्यू टेस्ट यानि कि प्रिविएस एर कोस्टन टेस्ट में कर पाएंगे डियर स्टूरेंट तो इस मोस्ट इंपोर्ट तो 11 एम पर आप definitely इसको connect करें 8 में को 8 में को संडे को आप जरूर connect करें mechanical, civil, electrical, CS, IT, AC सभी ब्रांच के लिए इसमें 4 करोर लगबग स्टूरेंट आप बैठने वाले हैं और अच्छे से इस टेस्ट को देने वाले हैं अगर आपकी एक अच्छी रेंक आती हैं 1st to 3rd के इनकी 51 से 100 के बीच रेंक आती है तो आपको 25% तक कर discount यहां पर लेखनों को मिल जाता है किसी भी subscription पर तो यह आपको बहुत important है यह सब चीज़ें याद रखना 8 मही और आप जहासर 10 को जरूर इस्तमाल करें क्योंकि बहुत important है जहासर जहासर आई आर 10 ओके यू हैब तो न से 10 percentile 15 और 90 percentile student have only 10 percent discount so dear definitely you need to connect ओके आप सभी को यह जरूर देना चाहिए इसे हम लोग क्या बोलते मित्रो इसे बोलते हम लोग node क्या बोलेंगे node इसी नोट को हम लोग एक और नाम से जानते हैं जैसे हम लोग बोलते हैं junction क्या बोलते हैं junction तो आपके पास एक यह है और एक यहां से यह जा रहा है तो जब आने वादी current है इसे हम आई 1 नाम दे दे यह आपके पास I4 और यह आपके पास I5 तो आप देख पारहा हूंगे कि एस सथ आरेंज्मेंट में अपनको 5 प्रकार के branches देख रही हैं इनको क्या बोलते हैं मित्रों branches जिनको नहीं बताया उनको मैं बता दूं कि यह जो structure हम लोगों ने बनाया है इस तरह के का है ना यह जो structure बनाया है इसमें ये वाला part क्या कहलाता है branch क्या कहलाता है branch ये वाले point को हम लोग क्या बोलते हैं इसको बोलते हैं लोग node क्या बोलते हैं node तो एक node है जिससे कई सारी branches connect होती हैं तो किर्चोफ ने पहला नियम ये दिया कि किसी भी node पर आने वाली और इस node से जाने वाली समस्त धाराओं का बीच गरती योग शूनने होता हैं क्या बोला किसी भी node पर आने वाली और उस node से जाने वाली समस्त धाराओं का बीच गरती योग शूनने होता हैं ठीक है क्या बो बोला, at any node, the algebraic sum of all the incoming and outgoing current should be equal to 0, तो इन्होंने बोला, सबसे पहले इस नियम में, algebraic sum, क्या बोला, algebraic sum, algebraic sum of all the incoming and outgoing, current should be equal to 0, इनका समस्दारा का बीच करती हो, कैसा होता है, शून नहों होता है, ठीक, तो यह 0 होता है, इसको आप ध्यान देंगे, sorry, तो यहाँ पर आने वाली current कौनसी होगी आपके पास, आने वाली की मैं बात करूँ अगर आपसे, तो यह कौनसी होगी, i1, और कौनसी होगी, i2, और कौनसी होगी, sir, i3, ठीक है, यह प्लस की है, और जाने वाली कौनसी ह माइनस, तो हम दो क्या करेंगे, इसे लिख सकते हैं, माइनस i4, प्लस, माइनस i5, एक कौनस टू, जीरो, तो किसी नोट पर आने वाली, और जाने वाली, समस्त धारों का बीज गड़ती है, यह आपके प्लस प्लस में है current, बाकी कैसी होगी आपकी, माइनस में होगी, ठीक इनका बीज गड़ती होग कैसा होता है, इसको हम लोग इस तरीक से भी डिफाइन कर सकते हैं, कि हम लोग इसको लिख सकते हैं, कि सर, i1 प्लस i2 प्लस i3 एक क्वल टू कितना हो गया, i4 प्लस i5, यानि कि हम लोग बोल सकते कि इनकमिंग करेंट, जो होगी, वो बरावर किसके हो जाएंगी, आउटगोइंग करेंट के, आउटगोइंग करेंट के, यानि कि आउटगोइंग मतलब यहां से करेंट निकल नहीं है, दूर जा रही है, इनके बरावर जाएंगी, तो आने वाली करेंट बरावर किसके होग जाने वाले के बरावर होगी जो हमें अच्छे से किलियर हो जाना चाहिए ठीक है? अच्छा सर आपने बता दिया किर्चॉफ पर करेंट लोग जो है ये होता है ठीक है? ये लेकिन क्या ये नोट ही जंक्शन है? हाँ इस नोट को ही जंक्शन कहते है जैसे एक शहर है जहां से ट्रेन कम से कम चार से पाँच एरिये साइट जाती है तो उसको हम लोग क्या बोल देते हैं? जंक्शन क्या बोल देते हैं? जंक्शन जब किसी नोट से करेंट दो या दो से अधिक मार्ग में जा रही है या आ रही है थेके दो या दो से अधिक ब्रांच में जा रही है या उन बरांच से आ रही है तो ऐसे नोट को हम लोग जंग्शन कहते हैं यानि कि यहां पर यह जो नोट होगा यह क्या ऐगा यह आपका जंग्षन केला धिया क्या लागा वित्रों यह आपका जंग्शन कहला थेके सबसे important स्काराइब इसमें यह है कि किर्शोफ का नियाम है के सील जो यह के सील इन संदोर इडिजियन इस बीज ओन दञाएश चार बीजिक्ण आ टनीक्रिसेंप जो इक जो केंजर मेशन और हैं कि आण tut Спारीक्द से यह लाखिवार मन को splash दzessे तप्रिक्षा में या कुछिस्ट सिध्धान पर आधा रहे थे कि रिचोफ का करेंट नियम किसके सिध्धान पर आधा रहे थे कि रिचोफ परेंड़ों इस बीज़ ओंदा प्रिंसिपल ओफ ये बहुत अच्छे से idea होना चाहिए आगई बास ठीक है चुकि हम लोग इसमें समझते हैं इसके basic law को तो हमें ये बहुत अच्छे से idea होना चाहिए हमें मालूम होना चाहिए कि q बराबर क्या होता है दोस्तों it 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 क्या उता know it q बराबर आपको क्या होता it तो हम लोग क्या लिखते हैं अगर इसके differentiation कर दिया जाए अगर इसका differentiation कर दिया तो यहाँ पर current क्या है, current है rate of change of charge, तो current को हम लोग क्या बोलते हैं दूस्तों, current को बोलते हैं, इस current को हम लोग बोलते है rate of change of charge, इस current को हम लोग बोलते है rate of change of charge, तो हमें condition बहुत अच्छे से clear होना चाहिए, कि current का मतलब क्या है, rate of change of charge, जो समय दर के साथ change होता है, जिसमें charge तो वही आपका current होता है वही आपका क्या होता है? current होता है तो किर्चॉफ ने यही सबसे पहला नियम दिया किर्चॉफ का current नियम ठीक है ना? चलिए note करेंगे सभी विच्चे ठीक है? I hope आपने note इसे कर लिया होगा चलिए हम लोग आँगे बढ़ते हैं ठीक है तो यह किर्चॉफ का current नियम हो गया next बात करेंगे हम लोग KVL कर KVL यानि कि KVL का मतलब क्या होगा आपका? किर्चॉफ किर्चॉफ voltage log क्या होगा? किर्चॉफ voltage log ध्यान से आप सुनेंगे बिल्कॉल एक एक concept को बहुत ही important है बिल्कॉल basic basic theory भी यहाँ पर आपके पूरी complete हो जाएगी तो किर्चॉफ का voltage नियम क्या था? किर्चॉफ का voltage नियम क्या था? तो जैसे हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर एक ले रहे हैं battery यह हमने एक arrangement बनाया ठीक है? यह हमने एक arrangement बनाया और इस battery का नाम है आपका V यह कौनसी battery है? वी इसमें register R1 है इसमें register R2 है इसी प्रकार से इसी प्रकार से इसके एक जो voltage होगा देखी हमें समझना है polarity के बारे में बहुत अच्छे से कि कभी हम कभी भी हम लोग voltage supply देते हैं तो इसके बाद जो भी element आता अगर यह minus plus है तो जो भी element आएगा इसका पहला sign कैसा होता? positive फिर कैसा negative फिर positive negative जो भी आएगा पहला element जो भी होगा चाहे वो register हो inductor हो capacitor हो चाहे linear element चाहे non-linear element किसी भी प्रकार का तो यह आपका plus minus plus minus हो जाता है तो इस सिती में इस सिती में अगर यह minus plus है तो हम इसा प्लस है तो यह कौन सा होगा प्लस याद रखने इस बात को तो यहाँ पर voltage कितना आएगा वी suffix में आरगा वी आरगा यहाँ पर यहाँ वी यह को ई करें ध्रैन्म लोग कह देते हैं आई कर निहां गैँ की चलो होगी तो यह क्या कहता है क tiếp ररक का बोल्टेज का निहां क्या है यह क्या कहता है यह कहता है the algebraic sum, algebraic sum of all the, all the voltage, sources and, and potential drop and potential drop across each passive element, each passive element, element should be equal to zero, should be equal to zero, अब इसका मतलब क्या है, यह आप बहुत अच्छे समझे है, इसका मतलब क्या है, यह आप बहुत अच्छे से समझे है, इसमें बोला गया है, कि किसी भी close loop में, in a close loop, यह किसमें काम करती है, condition, only in a close loop, तो हमें लोग इसमें लखेंगे, in a close loop, क्या लखेंगे, in a close loop, in a close loop, तो in a close loop, the algebraic sum of all the voltage source, add the current या voltage drop across each passive element should be equal to 0, यानि कि इसमें close loop arrangement में जो हम पढ़ रहे हैं, इस close loop arrangement में, जो जितने भी voltage source होंगे, है न, वो सभी, वो सभी, plus potential drop across each passive element, potential drop across each passive element should be equal to, किसके बरावर रहेगा, यह 0 के बरावर रहता है, तो in any close loop, the algebraic sum of all the potential drop, and voltage drop across each passive element should be equal to 0, तो अपने को यह clear रहेची, तो voltage कितना है, इसमें एक ही है, तो जब भी loop लगाते हैं, तो पहला sign लेंगे हम लोग, algebraic sum का मतलब यही होता है, algebraic sum का मतलब यह होता है, कि इसको पहले sign के साथ हम इसे लिखा जाता है, तो जब हम इसको अगर लखेंगे, तो किस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं, कि minus V, minus V, plus, क्या होगा है, V, R1, यानि कि R1 के across voltage, plus V, R2 के across voltage, equals to, इसमें और तो कुछ है नहीं, और तो इसमें कुछ है नहीं है, तो minus V, plus V, R1, plus V, R2, बराबर 0, तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते है, V, plus 2, V, R1, plus V, R2, लिख सकते हैं कि नहीं, तो यही तो आपका है, यही तो आपको कहलाता है, क्या यही कहलाता है, KVL, यही कहलाता है KVL, ठेके, हम लोग ऐसा ही बोल सकते हैं, कि जो supply voltage होगा वो आने वाले सभी element के across जो potential drop होगा इन सभी के बीजगरती योग algebraic sum की योग के बरारण होता है हम लोग इसको ऐसा भी कह सकते हैं ऐसा भी हम लोग यहां पर समझ सकते हैं कि we close to vr1 plus vr2 इस तरीके से हो जाता है तेके हमें मालूम है कि अगर vr1 को हमें लिखना है तो हम लोग अगर solve करें आंगे तो हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं कि sir vr1 का मतलब तो यह भी होता i into r1 current to register vr2 का मतलब होता है i into register r2 यह होता है तो total अपने पास कितना हो गया v plus 2 i r1 plus i r2 और इससे हम चाहें तो i k value भी निकाल सकते हैं बिलकुल आप निकाल सकते हो बिलकुल आप निकाल सकते हो यह basic चीज़ें मैं पता होना चाहिए sir यह जैसे आपने बताया था कि kcl conservation of charge पर निर्वर करता है यह किस पर निर्वर करता है तो kvl जो होता है it is depend on the principle of conservation of energy किस पर काम करेगा conservation of energy conservation of energy यह conservation of energy पर निर्वर करता है याने कि उर्जा के सनरक्षन के नियम पर किस पर उर्जा उर्जा के सनरक्षन के नियम पर बहुत important है जोस्तों यह परिच्छा की दरश्टी से आपके बहुत important है तो याने कि conservation of energy याने कि उर्जा के सनरक्षन के नियम पर काम करता है तो कूछ लेता है जर्णली पेपर में तो हम बोलेंगे it is based on the conservation of energy तो option आता है conservation of energy, conservation of mass, conservation of momentum, conservation of charge तो हम लोग conservation of energy याने कि उर्जा सनरक्षन के सिद्धान पर कार करता है यह लगा देते है ठीक है तो आप लोग एक एक point बहुत अच्छी तरीके से copy में note कर लेंगे चलिए note करिए ठीक है I hope आपने note अच्छी से कर लिया होगा ठीक है तो हम लोग इसके बाद दोस्तों समझते हैं देखी यह तो KCL और KVL समझ लिया कि KCL का मतलब क्या है KVL का मतलब है theoretical arrangement का मतलब क्या होता है है यह हम है rules आना चाहिए यह रूल अगर इस ही में हम आपको बोले कि भ कि मैश मेश मेश क्या होता है दोस्तों तो इसी arrangement मेंट को मैय चलों भी बोल देद किया मतलब और लूप लगता है तो यह अम आपको बताया तो हम लोग बोलते थैं मैश жंद बुंप बोलते मैश लॉग तो अगर आप से कुछ जेन ऐनसे से नास यह नाशलोग मैस एनलेसिस यह मैश नमाश यह चनला तो मैस का मनला होता है के वी एल और प्लस ओम्स लोग क्या बोलेंगे के वी एल प्लस ओम्स लोग तो मैश अगर आप लिखना चाहो तो बिलकुल सेम टू सेम अरेजिमेंट आएगा यही आपका ऐसा स्टक्चर हम कुछ भी स्टक्चर ले सकते हैं मजब जितने भी बोल्टेज होंग को हमें लिखते हैं तो दोस्तों इसको बोलते हैं के वी एल क्या बोलते हैं के वी एल और जब इस वोल्टेज को हम कनवर्ट कर देते हैं जैसे एक वी आरवन है तो आई इन्टू आरवन वी आटू है तो जब इसमें आपने कनवर्ट कर दिया तो इसमें क्या लग गया इसमें आपने ओम स्लाव भी लगा दिया तो ओम स्लाव का मतलब क्या है यह ओम स्लाव लगने का मतलब क्या है ओम स्लाव लगने का मतलब यह है कि जिन element के across voltage drop हो रहा था उसको हमने connect और register के form में लिख दिया i into r के form में लिख दिया यानि kbl के साथ क्या लगया ओम स्लाव और जब kbl के साथ ओम स्लाव लग जाता है तो यह तो voltage voltage ले लो voltage source दियो हो तो सभी voltage है न यह voltage बाकियों के बरावर होगा लेकिन जो element दिये तो उनके across तो कुछ ना कुछ voltage होगा ना तो उन सभी के योग के बरावर हुआ था यह तो वी बरावर बी अरवन फ्लस वीयाटू भी अरवन का मतलब आयंटू रवन भी इर्टू का मतलब आयंटू अरशु तो यानकि हमने is a kcl only kvl only kcl plus ohms low या kvl plus ohms low तो बताइए आप क्या करेंगे आप क्या करेंगे इस सिती में आप करेंगे kvl plus ohms low क्या करतेंगे दूस्तो kvl plus ohms low ठीक चलिए हम लोग बढ़ते हैं next concept की ओर तो यह आपका तीसरा हो जाता है आप लिखे लेंगे match analysis आप चाहें तो बिल्कु यह b plus vr1 plus vr2 पराबर 0 minus b में b equals to vr1 plus vr2 और इनकी value पुट कर देंगे और यह आनकी हो गया kvl plus ohms low it is called mass analysis क्या बोलेंगे match analysis ठीक चलिए आँगे बढ़ेंगे हम लोग ठीक तो चलिए धान देंगे अब बात करेंगे आप नोडल एनलिसिस की किसकी बात करेंगे नोडल ए नोडल एनलेसिस तो नोडल एनलेसिस क्या होगा देखेंगे नोडल एनलेसिस में एक ये रेजिस्टर है एक ये रेजिस्टर है और एक ये रेजिस्टर है यहाँ पर आपको एक बोल्टेज सोर्स दिया गया है यहाँ पर एक बोल्टेज सोर्स दिया गया है ठीक इस तरीके का अरेंडमेंट आपको यह दे दिया गया तो इसकी value V1 ले ली इसकी value हम लोगों ने V2 ले ली ये प्लस माइनस है ये प्लस माइनस है ये R1 हो गया ये R2 हो गया और ये बीच में R3 हो गया तो जब भी हम node analysis लगाते हैं तो हम लोग हमेशा node के voltage को सबसे बड़ा मांते हैं always तो हम लोग क्या लेखेंगे always always feel feel करिए इसमा always feel node voltage is node voltage always feel node voltage is greater than other greater than other ये किस से अलवेस फील ठीक है तो ये ग्रेटर है तो हम लोग क्या इसको अपनी मर्जी से हमेशा क्या माल रहेंगे यानि की यह इस node को माल लेंगे X और इस node पर आने वाला बोल्टेज क्या माल लेंगे ayx हम इसा बड़ा मालेंगे और जहां पर जिस point पर डोल्टेज सबसे ज़ादा होता है वहां से current flow होती हम हमेंसे हही current flow होगी है ना जो greater होगा होगी कि governor का मतलब क्या हो गया इस तका मतलब यह हो गया कि यहां से जब current flow होगी इसके voltage की value भी greater होगी यहां ईका लोग इसमें model किस طریقے से लगा यहांतों नोग मांनते हैं कि यहीं करेंट दूसरी तरफ जाएगा यहां से भी करेंट ऐसा इस तरफ जाएगा यहां से भी करेंट इस तरफ जाएगा हम इसा मानते हैं तो इसको बड़ा मानते हैं तो हम लोग क्या लेते थे इसको अपनी मर्दी से आईबन सकते हैं इसको अपनी मर्दी से I2 मान सकते हैं चीक है तो जब हम बीछ वाला हम इसा greater रहते हैं देखिए इसका उप्योग कब किया जाता है जब किसी ब्राँच में आपको करेंट नेकालना है या किसी एलिमेंट के अकरॉस बोल्त नेकालना है तो अगर मालो इसके across current निकालना है तो इस note पर voltage हमें मिल जाए तो voltage upon register आप कर देंगे और voltage upon register जैसी कर दोगे तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगी current आपको यहाँ पर मिल जाएगी voltage upon register जैसी करेंगे तो आपको current यहाँ पर मिल जाती है तो यहाँ पर अगर देखें तो आसानी से हम लोग यह सब चेंज कर देते हैं तो हम लोग क्या मानते इस में सबसे पहले ध्यान देंगे हम लोग लिखेंगे किसी नोट पर जाने वाली करें प्लस उस नोट पर आने वाली तो यहां पर हमेशा जाने वाली है आपको मिल लए है क्योंकि हमने बोला हमेशा अपन BX को ग्रेटर मानेंगे अगर करेंट सूर्स आ रहा है तो बात अलग है ठीक है अभी हम उसके कोश्चन लेगे पाद में चर्चा की जाएगी कोश्चन को आपको लगवाए आएगा तो स एस तरफ करेंट जा रहे है यानि कि यह बोल्टिज कैसा है बड़ा है यह बोल्टिज कैसा होगा चोटा होगा तो जो बड़ा है वो पहले आता है और जो छोटा है वाद में यानिकि BX-B1 अपन आपके लिख देंगे आरान BX-B1 अपन आरान ठीक है उस साइड है तो क्या एक माइनाज भी टू अपॉन आइडू ठीक है अच्छा इस तरब करेंट जा रही तो क्या लेखेंगे दी एक माइने जीरो अगर यहां पर कुछ नहीं है तो क्या है जीरो तो जीरो लेखने के दिशलिव है नहीं अपॉन आठी एक क्वेश्ट्टू कितना होगे जीरो तो है यह पर कुछ नहीं कि तो क्या होगा दोस्तों यहां पपर करणा इसका मतलब होता है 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 इस इत्व को भूंदे टेếnशन है किनीट्रल ठीक है नीट्रल इसी को को किछा दम सेंगे neutral बोल देंगे यानि कि यह ground हो गया ground हो गया तो BX-0 सर कैसे लेखा एक बार और बताइए बिलकुल इसे बोलते हम initial potential इसे बोलते final potential प्रारंबिक बिभाओ अंतिम बिभाओ initial potential final potential प्रारंबिक बिभाओ अंतिम बिभाओ तो दोनों voltage का difference लेते चुकि current ऐसे जा रही है तो यह वाला voltage पहले यह वाला बाद में अगर current ऐसे जा रही होती तो यह voltage पहले लेते यह बाद में जब नोडल लगाते हैं तब हमेशा मांगते हैं नोट का voltage सबसे बढ़ा होगा तो यहाँ पर करन जाएगी BX-B1 upon R1 कर दिया इसी परकार से BX-B2 upon R2 कर दिया BX upon R3 कर दिया तो आपका यह जो concept है यह जो सबसे पहले मैंने आपको बताया इसको हम बोलते हैं KCL सुरी केवी एल क्या बोलते हैं केवी एल और यहा पर जब इसे कवल पितनकतर दिया तो इसे बोलते केवी एल प्लस ओώνष सब्सक्राइब होता है यहीया आपका वोता हैинеोड सबसी का होता है नोडल आनलीसिज्ष इसको नोडल एंलीसिख गोई किस स्कों के वियल प्लस उस लो पहले मैं तो यह सबताये था न गे इस बात के धियान लखे से लुग कई सी हलं यह तोद देशार लगा मैं बताया अब हैं यह तो पहला हो गया के सी हलना च्छा था कसी एल गांना कसी एलका फिर अपने पढ़ा कर्छा बोल्टेज् creators पढ़ा फिर के बाद पढ़ UP मैस एनशीज फिर पढ़ दिए सिस तो नोडल एनेलेसर में क्या होता है यह जो अपनेल लगा इनरा इव और कर दिया तह सब के से हम लोग इसको लिख देते हैं अगर संद में तो यह क्या होगे के सील प्लस ओम स्लों ठीक तो यह आईडिया आपको बहुत अच्छे से होना चाहिए था ठीक है तो कोश्चन पेपर में एक नमबर है पूछ लेते हैं कि नूडल अनलेसिस बेजना प्रिंसीपल आप क्या हैं बताते हैं